सोमवार यूपीपीएसपी दफ्तर के बाहर धरने पर बैठे कुछ छात्रों को पुलिस द्वारा जबरन हटाए जाने की खबर है। यूपीपीसीएस और आरओ एआरओ परीक्षा के अभ्यर्थी ग्यारह नवंबर से prayagraj में यूपीपीसीएस दफ्तर के बाहर प्रदर्शन कर रहे थे। ये छात्र यूपीपीसीएस और आरओ एआरओ परीक्षा को एक शिफ्ट में कराने की मांग को लेकर प्रदर्शन कर रहे हैं। कल रात डीएम एसएसपी समेत तमाम आला अधिकारी छात्रों को समझाने के लिए पहुंचे। यूपीपीएससी के छात्रों से अधिकारियों की बात कराने का न्योता दिया गया, लेकिन छात्रों ने उनकी मांग ठुकरा दी। अब खबर यह है कि कई प्रदर्शनकारी अभ्यर्थियों को पुलिस ने जबरन हटा दिया है।
सर, हम लोग पिछले तीन दिनों से, आज चौथा दिन है हमारा, यहाँ हम यहाँ पे शांतिपूर्ण तरीके से प्रदर्शन कर रहे हैं। अभी दो दिन पहले यहाँ महिला कांस्टेबल रहती थी, लेकिन सर आज यहाँ महिला कांस्टेबल एक भी नहीं थी और हमारे ऊपर से सिविल ड्रेस में और कोर्ट अपने ड्रेस में भी यहाँ पे पुलिसकर्मी आए हैं और जबरदस्ती से हमारे बीच में हमारे ऊपर चढ़ के हमारे भैया को बीच में से लेके गए हैं। और हमारी एक दोस्त है, वो विकलांग है, उसके पैरों पे चढ़ के, मैं खुद वहाँ पे थी, मेरे हाथ मेरे यहाँ पे सारे चढ़ के खींचते हुए बाल को उनको लेके गए हैं हमारे सामने। महिला कांस्टेबल इतनी भरी है, कहाँ है? ये तो तानाशाही हो गई ना। हमें आयोग से नोटिस चाहिए। अब तो हमारी यही जिद है, चाहे हमको एक महीना, एक दस दिन, बीस दिन, चाहे जितना दिन रहना पड़ेगा, हम जबरदस्ती यहाँ से नोटिस बिना ले जाएंगे नहीं।
आज जबरदस्ती आए हैं, बैरिकेडिंग की है चारों तरफ से। ये इनकी संख्या बल बढ़ी है। हम लोगों को, हम लोग शांतिपूर्ण तरीके से अपना आंदोलन कर रहे थे, आए हैं जबरदस्ती उठा के ले गए हैं। एक विकलांग बच्ची है, उसको पैर, उसको लात से मार दिए हैं।
क्या लग रहा है आंदोलन अब रोकेंगे इसको?
सर सर ये आंदोलन, इस आंदोलन का कोई लीडर नहीं है। एक आदमी को आप उठा के ले जाओ, दो आदमी को आप उठा के ले जाओ, दस आदमी को आप उठा के ले जाओ, सबको आप नहीं उठा सकते। पंद्रह लाख लड़के फॉर्म भरे हैं।
तो prayagraj की तस्वीरें हम आपको दिखा रहे हैं, जहां पर अभी भी भारी संख्या में पुलिस बल की तैनाती की गई है। आशीष श्रीवास्तव मेरे सहयोगी जुड़ गए हैं तमाम जानकारी के साथ। आशीष, आज चौथा दिन है, बीते तीन दिन के मुकाबले क्या पुलिस की तैनाती और बढ़ाई गई है? और जो पुलिस पर आरोप लग रहा है कि उन्होंने बल का इस्तेमाल किया है, कुछ छात्रों को चोटें आई हैं, इसमें कितनी सच्चाई है?
देखिए नेहा, चौथा दिन है और यहाँ पर जरूर आप देख सकते हैं कि जो prayagraj की जो स्थिति है वो इन छात्रों की वजह से प्रदर्शन कर रहे हैं जो लगातार आज भी पुलिस की बैरिकेडिंग की अगर हम बात करें तो पुलिस ने चारों तरफ से इस prayagraj का जो उत्तर प्रदेश लोक सेवा आयोग का है इसके चारों तरफ से बैरिकेडिंग कर दी है कि कोई भी अंदर ना आ सके। और ऐसे में ये सभी छात्र एक तरीके से अंदर पैक्ड हैं और प्रदर्शन की मांग कर रहे हैं। अगर आप दूर तक नजर डालेंगी तो वहां पर देखेंगे कि बैरिकेडिंग चारों रास्तों पे, यानी कि इस लोक सेवा आयोग आने के लिए जो रास्ते हैं वहां पर भी बैरिकेडिंग करके रोक दिया गया। और ऐसे में कोई भी छात्र आ रहा है अगर इस धरना प्रदर्शन में शामिल होने तो उसको हिरासत में ले लिया जा रहा है। साफ पुलिस का संदेश है कि कोई भी छात्र यहाँ पर एक्स्ट्रा ना आ पाए। और ऐसे में ये प्रदर्शन जो कर रहे हैं छात्र, ये लगातार अपनी मांग कर रहे हैं कि इनके छात्रों को भी, यानी जो धरने में शामिल होने वाले छात्र हैं उनको भी कहीं ना कहीं जो है गिरफ्तार कर लिया जा रहा है, उनके साथ पिटाई की जा रही है, ये तक आरोप लग रहा है। और सुबह हुई नहीं है कि लोग अभी भी यहाँ पर जमे हुए हैं। ये बताइए आप लोगों को क्या पुलिस यहाँ पर रोक रही है, क्या आप लोग प्रदर्शन कर रहे हैं, क्योंकि आरोप लगा रहे हैं कि पिटाई भी करी है?
जी सर, ये आरोप नहीं है, ये अटल सत्य है। हमारी आंखों देखी घटना है। हम सुबह से अपना आंदोलन कर रहे थे, शांतिपूर्वक प्रदर्शन कर रहे थे। यहाँ पे राष्ट्रगान करने के बाद गांधीवादी तरीके से अहिंसा आंदोलन हम लोग कर रहे थे। यहाँ पर पुलिस प्रशासन आए, पुलिस प्रशासन कुछ लोग आए, सिविल ड्रेस में थे, कोई महिला नहीं थी। हमारी बहनों के साथ, हम लोगों के साथ अत्याचार किया गया। हमारी बहन नहीं इस समय, वो हैंडीकैप है, विकलांग है, उसका कपड़ा फट गया, उसके पैर में चोट आ गई, उसका पैर टूट गया है। हमारे साथ खुला में अत्याचार हुआ।
क्या बोल रही है, आपको हटाने की कोशिश कर रही है? आप लोग
पुलिस ने कुछ नहीं कहा, कुछ नहीं कहा। हमारे बीच एक भैया बैठे थे, हम लोग आंदोलन कर रहे थे, हम लोग बैठे तो डायरेक्ट हमारे ऊपर आई।
तो कब तक ऐसे बैठे रहेंगे? कब पुलिस से कोई बातचीत, आयोग से कोई बातचीत हुई है?
सर कोई बात नहीं हुई, हमें लॉलीपॉप दे रहे हैं, हम तब तक बैठे रहेंगे जब तक हमारे शरीर में जान रहेगी, क्योंकि परीक्षा नॉर्मलाइजेशन लागू करेंगे तो वैसे भी हम नौकरी पाएंगे नहीं। हम लोग इतने दिन से संघर्ष कर रहे हैं, हमारा खर्चा कौन देगा? हमारे माँ बाप गरीब हैं, हम मुकेश अंबानी के बेटा बेटी नहीं है, इसलिए तो हम तैयारी कर रहे हैं। और
पॉलिटिकल भी हो रहे हैं, कुछ पॉलिटि कुछ ऐसे लोग भी आ जा रहे हैं धरने में जो पॉलिटिसाइज हो रहा है इस पूरे धरने का।
जी नहीं, हमारे तरफ से ऐसी कोई पॉलिटिक्स नहीं है, पॉलिटिक्स के कोई लोग नहीं है, हम सब छात्र हैं, हम अपनी मांग बहुत शांतिपूर्वक तरीके से रख रहे हैं।
देखिए नेहा, साफ तौर से मानना है कि पुलिस इनको यहाँ से हटाने की कोशिश कर रही है और यही वजह है कि ये अपनी सिर्फ मांग कर रहे हैं आयोग के बाहर बैठ के, क्योंकि आयोग का गेट बंद है। और ऐसे ही तकरीबन पिछले तीन दिनों से यहाँ पर पोस्टर्स लगाए हैं आयोग के अध्यक्ष के संजय श्रीनेत जो गुमशुदा के, पुलिस ने बैरिकेडिंग कर दी है पूरी तरीके से। इस पूरे एरिया में सन्नाटा छाया हुआ है और यहाँ पर साफ तौर से ये सभी चाहते हैं कि आखिर आयोग हमारी सुन क्यों नहीं रहा है इस पूरे मामले को लेकर। और अलग सिविल ड्रेस में पुलिस आती है, यहाँ से इनको उठाती है।
ठीक है ठीक है मैं लौटूंगी आपके पास, क्योंकि कल prayagraj के जिलाधिकारी यानी कि डी एम और जिले के तमाम बड़े अधिकारी छात्रों को मनाने के लिए पहुंचे थे।
उन्हें यूपीपीएससी के प्रतिनिधियों के साथ बातचीत करने का भी न्यौता दिया गया, लेकिन छात्रों ने डी एम की पेशकश को ठुकरा दिया।
केवल केवल हा हुल्ला हम लोग कर दे, पूरी बात भी ना सुने और उसके बाद में उस पर सोच विचार भी ना करे तो उसका कोई औचित्य नहीं है। तो हमारा आपसे ये अनुरोध है, आप कृपया करके इस पे बहुत सारे हमारे बच्चे बैठे हैं, अपना आपका पूरा भविष्य दांव पे है, आप पूरे तैयारी करी होगी आपने, आप एक स्टेप आगे बढ़िए, आपका हल निकल जाएगा, आपका हल निकल जाएगा। सड़क पे बैठ के हल नहीं निकलेगा, आप बात करेंगे तो आपका हल निकल जाएगा। आपकी हम वार्ता करा देंगे, हमारी मध्यस्थता में कराएंगे, जिसके जो हमारे साथ जाएगा एक भी व्यक्ति पे कोई भ्रांति की कहीं बात नहीं, कोई कार्रवाई नहीं, कुछ भी नहीं है, कहीं कोई कार्रवाई नहीं होगी, कहीं कुछ भी नहीं होगा। आप हमारे साथ आइए, हम आपकी बात करा देंगे।
डी एम यहाँ दो तीन दिन से लगातार आ रहे हैं और उनके यहाँ आने का मकसद ये होता है कि वो छात्रों को बता रहे हैं कि देखिए जो ये दो शिफ्ट वाला एग्जाम है और नॉर्मलाइजेशन है, ये छात्रों के हित में है, जबकि छात्र इस बात को लेके पहले से ही क्लियर है कि ये हमारे अहित में है। जो भी आयोग द्वारा नोटिस दिया गया है ये हमारे अहित में है, हमारे से कुछ फायदा नहीं होना बल्कि नुकसान है। वो बार बार छात्रों को बताने की कोशिश कर रहे हैं कि इससे हमारा फायदा है, लेकिन छात्र पहले से ही क्लियर है कि इससे हमारा नुकसान नहीं है। तो डी एम के आने का कोई यहाँ मकसद क्लियर है नहीं और उनके आने का कोई फायदा है नहीं। तो छात्र इस बात को लेकर क्लियर है कि डी एम आज उन वो बार बार यही कह रहे हैं कि ठीक है, जो भी काम हो रहा है, जो भी नियम बनाया गया आपके हित में बनाया गया है, इससे आपका आपका फायदा होगा, आप डेलीगेशन लेके पांच लोग अंदर आइए, बात करिए, जबकि छात्र क्या बातें करें।
ताजा तस्वीरें प्रदर्शन की हम आपको दिखा रहे हैं। आज सुबह की तस्वीर है जब छात्र डटे हुए हैं, प्रदर्शन कर रहे हैं। बातचीत का न्योता ठुकरा दिया गया है। आशीष श्रीवास्तव मेरे सहयोगी जुड़े हुए हैं तमाम जानकारी के साथ। आशीष, बातचीत से ही तो हल निकलेगा, या फिर छात्र ये चाहते हैं कि ऑन पेपर उन्हें आश्वासन दिया जाए, बातचीत से वो नहीं संतुष्ट होने वाले हैं?
देखिए नेहा, साफ तौर से चूंकि कमिश्नर और डी एम इस बात का कह चुके हैं कि वो डेलीगेशन को अंदर ले जाना चाहते हैं और वहां पर उनकी बातचीत कराना चाहते हैं, लेकिन जिस तरीके से ये छात्र यहाँ पर डटे हुए, उनका मानना है कि डेलीगेशन नहीं, पूरा आयोग में अगर कोई जवाब देना है तो पूरे लिखित तरीके से जवाब दे उस पूरे प्रकरण पर। मैं और साफ तौर से नेहा, मैं आपको एक तस्वीर दिखाना चाहता हूँ। ये आयोग के बाहर की कुछ दूरी की ये तस्वीर है, जहां पर पुलिस का पहरा देखिए किस तरीके से बैरिकेटेड है और बाहर छात्र चौराहे पर इकट्ठा हो गए हैं। ये सभी छात्र अंदर आना चाहते हैं लोक सेवा आयोग के बाहर गेट पर और जहां से धरने प्रदर्शन में शामिल होना चाहते हैं। लेकिन ये एक्सक्लूसिव तस्वीर हम aaj tak पर आपको दिखा रहे हैं कि किस तरीके से यहाँ पर छात्र जो हैं वो मौजूद होकर और इकट्ठा हो गए हैं। पुलिस ने बैरिकेटिंग कर दिया है, रोक दिया है उनको। इसके बावजूद अब वो बाहर ही चौराहे पर धरने प्रदर्शन पर बैठ गए हैं और अंदर आने की लगातार हाथों में झंडे लेकर ये प्रदर्शित कर रहे हैं कि हमें अंदर जाना है किसी तरीके से। लेकिन पुलिस ने हैवी पुलिस फोर्स यहाँ पर है, आप देखिए कि किस तरीके से यहाँ पर पुलिस फोर्स तैनात है और वो एक भी कैंडिडेट को यानी कि या जो छात्र है उसको अंदर आने नहीं दे रहे हैं। और ऐसे में अब कहीं ना कहीं आर पार की एक तरीके से कह सकते हैं जो छात्र हैं और पुलिस के बीच में बात हो गई है कि अब वो या तो अंदर जाएंगे या पुलिस के साथ भिड़ेंगे। तो इस तरीके के हालात prayagraj में बन रहे हैं।
आशीष, क्या इन छात्रों को जबरन हटाया जा सकता है? आज प्रदर्शन का आखिरी दिन हो सकता है।
बिल्कुल नहीं, देखिए जिस तरीके से ये छात्र प्रदर्शन कर रहे हैं, पुलिस पूरी तरीके से, क्योंकि जिस इस पूरे एरिया को घेर रखा है, ये माना जा रहा है कि यहाँ पर कोई व्यक्ति नहीं आ रहा है और ऐसी बैरिकेडिंग कर रखी है कि पुलिस यहाँ से इनको हटाने की पूरी कोशिश कर रही है। सुबह भी एक प्रयास हुआ था और उस दौरान भी, लेकिन छात्र यहाँ पर डटे थे। अब धीरे धीरे करके इस prayagraj का जो ये चौराहा है लोक सेवा आयोग के पास का, वहां पर इकट्ठा होना शुरू कर दिए हैं। और सुबह से ही छात्र, आप अगर तस्वीरों में देखेंगे, aaj tak पर एक्सक्लूसिव तस्वीर हम दिखा रहे हैं आपको कि कितने छात्र वहां पर इकट्ठा हो गए हैं। और अब वो क्योंकि अंदर नहीं जाने दिया जा रहा, इसलिए अब वहीं से अपनी मांग रख रहे हैं। और ये पूरी मांग वही है कि एक दिन एक एग्जाम हो और उसी को लेकर पूरी तरीके से यहाँ पर अड़ गए हैं, लेकिन पुलिस बैरिकेड करके उनको रोक दी गई है।
ठीक है ठीक है टकराव की स्थिति वहां prayagraj में चौथे दिन भी बनी हुई है।
और अब आगे।
छात्र अपनी मांगों को लेकर अड़े हुए हैं और पुलिस प्रशासन इस बात पर जोर दे रहा है कि आप बातचीत करें और मामले को हल करें।